हेलो दोस्तों, आइए आज समझते हैं Astringent शब्द का सही उच्चारण, इसका हिंदी और इंग्लिश में meaning और इसका एक एग्जाम्पल। तो इस वर्ड को पढ़ते हैं हम Astringent, Astringent, Astringent. Astringent का इंग्लिश में meaning होता है substance that shrinks, substance that shrinks. Hindi में इसका meaning है स्तंभक, कसैला, बंधनकारी, बांधने वाला, संकोचक, कषाय, सिकुड़ने वाली। वो चीज़ जो सिकुड़ जाती है उसे हम बोलते हैं Astringent. सिकुड़ने वाली चीज़ को हम बोलते हैं Astringent. चलिए इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। You can use astringent to make your skin less oily. आप अपनी त्वचा को कम तैलीय बनाने के लिए Astringent का उपयोग कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें।